नमस्कार, आप देख रहे हैं Shubh 24 News और मैं हूं आपके साथ राधिका। एसीबी की जयपुर टीम ने थानागाजी के विधायक क्रांति मीणा के दो बेटों को घूस लेने के आरोप में पकड़ा है। इस कार्यवाही से अलवर जिले में हड़कंप मच गई है। देखिए ये खास रिपोर्ट।
थानागाजी से निर्दलीय विधायक कांति मीणा के सितारे लगता है गर्दिश में चल रहे हैं। उनके दो बेटों को रिश्वत लेने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। इस मामले में अब तक जो जानकारी मिली है, उसमें बताया गया है कि जयपुर एसीबी की टीम ने शुक्रवार देर रात ये बड़ी कार्रवाई की है। टीम ने थानागाजी विधायक कांति मीणा के दो बेटों, थानागाजी बीडीओ और थानागाजी प्रधान के बेटे को पाँच लाख रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। एसीबी सूत्रों के मुताबिक हैंडपंप खुदाई के पंद्रह लाख रुपए के बिल पास कराने के एवज में ये लोग पाँच लाख रुपए की रिश्वत मांग रहे थे। जयपुर एसीबी के अफसरों के मुताबिक उनको ये शिकायत मिली थी और मामला दर्ज कर लिया गया है। विधायक के बेटे कृष्ण मीणा को जयपुर में रिश्वत लेते ट्रैप किया गया। उससे पूरी जानकारी लेने के बाद थानागाजी से विधायक के दूसरे बेटे लोकेश बीडीओ नेतराम और वहां के प्रधान जय प्रताप को भी गिरफ्तार किया गया है। एसीबी ने एफआईआर दर्ज करके जब इस मामले का सत्यापन कराया तो मामला सही पाया गया। उसके बाद एसीबी की टीम ने शुक्रवार देर रात दो बजे तक इस कार्रवाई को अंजाम दिया। एसीबी के अधिकारी और कर्मचारी इस पूरे मामले की जांच में जुटे हैं। पकड़े गए आरोपियों के घर और ऑफिस को भी खंगाला जा रहा है। एसीबी की इस कार्रवाई से अलवर जिले में हड़कंप मचा हुआ है। इस मामले में आरोपियों से कड़ी पूछताछ चल रही है। इसी तरह एसीबी ने सीकर जिले की जेतुसर ग्राम पंचायत के सरपंच श्रवण लाल को दो लाख रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथ पकड़ा है। सरपंच बिलों का भुगतान और जमानत राशि लौटाने के एवज में ये रिश्वत ले रहा था। एसीबी की इन ताबड़तोड़ कार्रवाई से राजनीतिक पारा भी गर्म हो गया है। Bureau report, Shubh 24 news.
तो यूं ही बने रहिए हमारे साथ Shubh 24 News में। नमस्कार।